यह हमारे पास पे questions है जो राशन नम्बर का question है arrange the numbers in ascending order तीन नम्बर हमारे पास दिये हुए है minus 3 upon 5, 7 upon minus 10 and minus 5 upon 8 यह तीनों नम्बर को arrange करना है ascending order में यानि कि बढ़ते करम में जो पहले छोटा होगा वो लिखाएगा फिर उससे बढ़ा उसके बाद लिखाएगा फिर उससे बढ़ा उसके बाद लिखाएगा इस तरह से तो students एक बात याद हमेशा याद रखें कि ascending order में find करने बोले या descending arrange करने बोले दोनों बनाने का rule same है तो सबसे पहले जो हमारे पास में दिये हुए numbers हैं उनको लिखते हैं minus 3 upon 5, 7 upon minus 10 and minus 5 upon 8 तो आपको इससे पहले हम बता चुके हैं कि कभी भी denominator में हमारा negative नहीं होगा यानि ये तो हमारा minus 3 upon 5 है ठीक है और ये हमारा minus 7 upon 10 हो जाएगा और ये हमारा minus 5 upon 8 होगा अब क्या करेंगे ना कि हमारे पास में denominator में जो जो numbers हैं उनका LCM फाइंड कर लेंगे तो at first we find the LCM of 5, 10 and 8 तो हम लोग पहले 5, 10 और 8 का LCM find करते हैं इस तरह से 5 से देंगे तो 5, 1 बार में ये 5, 2 ये 8 का 8 हो जाएगा ये 2 से देंगे 2, 1 बार में 2, 4 और ये हमारा पुरा 4 से 1, 1, 1 इसका मतलब कि LCM जो हमारा निकला वो 5 into 2 into 4 होगा तिनों multiply तो जा 5, 2 जा 10 10, 4 जा 40 हमारा LCM 40 होगी है यानि कि पहला नंबर जो हमारे पास में है वो minus 3 by 5 है इसका मतलब कि minus 3 upon 5 को लेंगे और इसको multiply करेंगे हमारा D nominator 40 आया है और हमारे पास यहाँ D nominator में 5 है यानि 5 को multiply किस से करेंगे कि 40 होगा तो 8 से तो यानि 8 से नीचे को भी और उपर को भी multiply करेंगे यह रैसनल नममर का rule होता है कि किसी भी नममर को अकर नीचे से multiply करेंगे तो उसी नमर से उपर को भी multiply करेंगे और किसी नममर से उपर को अकर multiply या डिभाइड करेंगे तो वाइस त्री को 8 से multiply करेंगे माइस 24 हो जायएगा 5जा 40 next फिर हम देखेंगे दूसरा नमबर हम पास में है minus 7 upon 10 यानि कि minus 7 upon 10 हम देखेंगे यह denominator में हम पस 10 है तो कि हमारे पास LCM 40 आया था तो 10 का टेवल कितना बार पढ़ेंगे 40 होगा 4 बार में that means कि 40 को 10 से डिवाइड देंगे 4 आयगा तो इसलिए उपर को भी 4 से multiply कर दिए हमारे पास हो गया minus 28 upon 40 and last में हमारे पास में जो नमबर है वो है minus 5 upon 8 यानि कि minus 5 और 8 को multiply करेंगे किसे करेंगे तो नीचे देखेंगे denominator में हमारे पास 8 है यानि कि 40 को 8 से डिभाइड देंगे तो 5 आयगा तो यानि कि उपर नीचे देनों से 5 को multiply कर देंगे तो वोज़ा का minus 25 by 40 अब हमारे लिए बहुत ही easy हो गया यह पता करना कि कौन बड़ा है कौन छोटा है क्यों क्योंकि हमारे पास में d nominator तीनों में same आ गया है यानि कि जो सबसे चोटा हो पहले उसको लिखना है तो negative में यह हमारा सबसे पहले सबसे चोटा होगा तो minus 28 upon 40 चोटा हो गया चोटा का sign है मतलब यह हो जाएगा फिर minus 25 upon 40 हो जाएगा और फिर हमारे पास में minus 24 upon 40 हो जाएगा अब हम बात कर देंगे कि यह सब निंबर कहां कहां साया है तो minus 28 upon 40 जिसका value है minus 7 upon 10 चोटा है minus 25 upon 40 यह कहां साया है तो minus 5 upon 8 और यह minus 24 upon 40 कहां साया है तो minus 3 upon 5 लेकिन हमारे पास questions में जो दिये हुए हैं वो किस प्रकार से हैं कि minus 7 by 10 नहीं है 10 upon 7 sorry 7 upon minus 10 है तो हम इस कोई से लिखेंगे यह छोटा पड़ गया हमारा फिर minus 5 upon 8 है यह questions में और यह भी हमारे पास में questions में minus 3 upon 5 है और यह हमारे एरेंज हो गया ascending order में इके मारे answer जुरस्टरऊगा पासना की दोट prostate पासर झासर से उख अबरास